नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको पीलिया रोग से संबंदिक दवा बताऊंगा पीलिया रोग बहुत ही खतरनाक है अगर इस पर ध्यान न दिया जाए तो एलोपेथिक दवाओं में कोई दम नहीं जो इसको ठीक करते हैं और अगर आप आयरुवेद में आते हैं तो आयरुवेद में बहुत सारी दवाईया पड़ी हैं जो पीलिया को जड़ से खत्म कर देती हैं और बहुत जल्ड ऐसी है आपको मैं आज एक तबह बताने जा रहा हूँ इसको श्वेतार्क कहते हैं अकववा कहते हैं इसके अलावा इसको मदार भी कहते हैं ये सरकों के किनारे जहां तहां खड़ा आपको आराम से मिल जाएगा ये आपको सुबह इसकी जो पत्तियां निकलती है छोटी छोटी कौपल होती है वो आपको दोनों तोड़ लेनी हैं सुबह और उसको थोड़ी सी गुर में रखके आप सुबह खाली पेट बीमार आदमे को खिला दीजिए जिसको भी पी लिया है और यकीन करिए कि तीन से पाँच दिन खिलाने पर ही पी लिया बिल्कुल ठीक हो जाएगा कोई चिंता की बात नहीं है कोई आपको पैसा नहीं खच करना बस आप कहीं सरक के किनारे जाएए देखिए वहाँ अकववा खड़ा होगा उसको अकववा भी कहते हैं चाहे वो सफेद फूल का हो या लाल फूल का हो कोई साभी मिल जाए बस आप उसकी दो पक्ती छोटी छोटी जो इतनी बड़ी होती है उनकी कौपल आप तोड़ लीजिए और गुड़ में रखके सुगर खिला दीजिए ध्यान लखने वाली बात यह है कि उसको तोड़ने के बाद जो हाथों में दूद लगेगा उस दूद को तुरंत धो दीजिए वो इसलिए क्योंकि ये आँखों को नुक्सान पहुचा सकता है इसलिए आप खिलाने के बाद या पत्ती तोड़ने के बाद आप हाथ धो लीजिए जाब उन से फिर कोई नुक्सान नहीं पीलिया आपका जर से ठीक हो जाएगा तीन से पांच दिन में ही धन्यवाद